कि दो दिन बचा हुए इसने दवा के खाना है नहीं का खाना छायगा पुरा कर दिया जाएगा है को जब तो दो मेने का खाईगा बस जितना आप भी जान रहें कि बस आज भर मठन चलेगा मुरगा चलेगा और मश्ली चलेगा क्यूंकि कल से सब बंध है आभी जाने की सावन शुरू होने वाला है तो चलिए मार्केट दिखाते हैं और लोगों से पुछते हैं कि आज भर बस खा सकते हैं कितना आप इसकरेंगे उसके बाद मुर्गा को मटन को और मशली को चलिए भीड भी दिखाते हैं आपको सावन कल से बन्द चाट तरीक से था बाद पर याद करेंगे भां का 22 महिना बाद सावन कल से यह तो खाएंगे नहीं आज हैंटावणी अभान溫श stoklag 8 लृव तो सावन के तो आज ही बन इतना खहा सकतें खाएंगे बिल्कूल ये बिल्कुल घड़ार बनता है या बस कभी कबार नहीं आल्मुस्ट बनता है चलि और भी लोग हैं जिनसे पूछना जरूरी है क्योंकि सावन कल से हैं और बस आज भर चलेगा घर पे जो भी दिश बनाएंगा तो मिस्ट करेंगे क्योंकि इसी पर बहुत लोग होता कि यही खाएंगे अगर खाएं लेकिन अब संडे हैं पहुंच गें बताइए कि सावन है कल से तो अब तो आज भर अब तो फिर नहीं नहीं कितना काएंगे अब दो महिना नहीं खाएंगे तो आज दबा कर खाएंगे चले भीड हम आपको दिखा रहे हैं कि देखिए भीड किस तरह से जो है वो लगावा है क्योंकि कल से सावन है और भीड जो है वो लग चुका है क्योंकि सब लोग मुर्गा पर तूट पड़े हैं मटन पर तूट पड़े हैं क्योंकि कल से सावन है और कल से नहीं खाएंगे तो आज ही बर जो है वो खाएंगे सब लोग सावन से पहले पहुंचे हैं मतन खाने के लिए मुटन लेने के लिए जो कोई सब लिए मैं मेट रहाइगा मटन मसली जिसको खाना है सब लिए और आपको भीर दिख रहा होगे मुस्कान देखिए दो महिन नहीं तो दो मेने नहीं मिलेगा तो इसी समय पूरा कर दिया जाएगा पूरा हो जाएगा लास्ट है आज आज दबागे खाएंगे एकदाम चलिए आंटी पिए हैं यहां पर दे कि सब करेंगे आज कितना घर में बनेगा यह बताइए आज तो बहुत सावन है तो बनेगा बनेगा नहीं और मिलेगा तो लोग खाते है तो आज तो पुरा एकदाम लौट्री है आपका आज के बाद दुकान बन कर देंगे दो महिना आपकुछ नहीं दो महिना नहीं दुकान बन दुकान बन अब भीड है आज बिक्री भी है आगे मचली दिबाट में जाके देखे उससे भी ज्यादा वहां भीड मिले रहे हैं तो दिखा दिया मचली मार्केट चलते हैं वहां पर हम आपको दिखाएंगे कि सावन से पहले कितने लोग तूट पड़ें चली तो दिखिए अब मचली पार्ट में व्यस्त हो जाएंगे तो देख लिए कि सुबह सुबह जो मचली का मार्केट है वहां पर सब लोग पहुंच गया और भीड आप देख सकते हैं यह राजापूर पुल का नजारा है जहां पर सब लोग पहुंचे तो आज ही भार जो चलेगा चलेगा कल से पुर से लेकर यह पूरा रोड जो है वो जाम हो चुका है क्योंकि सावन शुरू होने वाला है और सब लोग सावन शुरू होने इस बर उंचर दिन का सावन है तो दबा के खाना है तो सावन मनाना है आज बहुत खाना है क्या ले जारे है ले जारा है निल कमल कितना दो केजी ले जारे है खुश लग रहे हैं बहुत इनसे भी पूशेंगे बस आज बहुत इतना खा सकते खाएंगे हाँ हाँ सपर हूँ है वह जाए बच्चा भी मौजूद है कर दो ममीद खिलाएंगे यह आपको अश्राइगी इस पानच और शेंपीश खाले आज बताई कि आज ही खाएंगा मिलेगा अब कर उसमिलेगा नहीं जाज कितना खाईएगा फालेंगे कि युदय दिखर रहे हैं चलिए हम आपको मार्केट दिखा रहे हैं यह मशली मार्केट है मुर्गा मार्केट आपने देख लिए जो कि सावन से पहले का क्रावड रहे सब से हैं वोत बहुत एपश्री भूंँद है हो चो अने विदो उच्ण सक हैं सब लोग के का घ्रबदा सकते हैं यह पूछि आज भर सकते हैं कि अब को लोग बहुत खुश हैं क्यूंकि भी आजी भर दबा सकते हैं इसके बाद दबा के खा नहीं सकते हैं और आपको भीड दिखा रेते हैं कि भीड किसकदर है क्यूकि ये मश्री मार्केट है और राजापूर पुल पे हम मौझूद है इसे पहले बोरिंग केनाल रोड में मौझूद है सब लोग बहुत लोग पहुंचे हैं क्योंकि सावन शुरू होने के बाद कोई खाएगा नहीं तो इसलिए जो मार्केट है वो पुरा भर चुका है लोगों से भर चुका है क्योंकि अब आज ही बर जो है वो ख मचली खाले यह मचली तो यह आज बहुत महंगा है मने रेट बढ़ा दिया लोगों ने 300 रुपे कीलो घुला मचली मिल रही है वह भी जिन्दा नहीं है चलिए और लोग हैं दिख सकता होगा आपको कि भीड किसकदर है मस्ली मार्केट का मतर्मार्केट का और मुर्गाम मा पोचे हैं मार्केट में खाने के लिए दबाखे दबाखे खाएगे की नहीं आज दिल से बोल्य दिल से बना तरक्षाना में सच बोले खिना देजिए बहुत लोग बहुत लोग बोलग बोलता है कि करेंगे लिद्ध की हैं कितना पीसी बताईए दस भी हो जाएगा कैमरा में दिखा देख कितना खाएंगे दस भी सकते हैं बड़ा-बड़ा फिर दो महिना का कसा राज निकलेगा ना उसके बाद निकलेगा आज निकलेगा ना आज औकल दस पीस वादा किये हैं नाम क्या हुआ हुआ है जितना हो से कुतना खाएंगे जानी दस पीस दस भी से मारके धीट मारकेट और चिकन मारकेट वह सब में बहुत भीड लग चुका है जब दिश्क पेश को लाइक कर देने वाद